कि है कि से अची अचीज़ प्लस्पाइब आद आज माथ करेंंगे सबसे परनेंगे टेश्टी बेवी किना और टेश्टीव वेवी क्यों बहुत बचों ने डिवांड किया है कि इसको बताई है तो इसको बात किया था बटर यहां पर ऐगर कुछ लोग को दिक्कत हो रही है हम explain कर देते हैं कि यह टेस्टिव बेबी होता है क्या है जिसे मान लीजिए कि कि किसी डमपत्ती को संतान नहीं हो पा रही है संतान नहीं हो पा रही है ठीक है और इसका रीजन कुछ ऐसा है कि यह प्रोप्लम जो मदर है न ठीक है यह फिर फादर से इन में है टीक है अगर अगर हम देखे तो जो माह होती है तो माह में हो सकते है कि उनकी गरभासे में इंप्लांटेशन की क्रिया ना हो यहाँ पर इंप्लांटेशन की क्रिया ना हो पाती हो या फिर हम यह कह सकते हैं कि इस फीमेल में जो ओविडक्ट है या क्लोज हो गया हो ठीक है या फिर एक और कंडिशन हो सकता है कि जो फिम्बरी है या एक को रिसीव नहीं कर पा रही हो पिता में क्या कारण हो सकते है कि इनमें स्पर्म जो क्वांटिटी है या काफी लो हो यानि कि स्पर्म की संख्या काफी कम हो और वीक स्पर्म हो हो जो फिम्बरी की एक को पेनेट्रेट ना कर पाता हूं तो बहुत से रिजन हो सकते हैं तो ऐसी दमपत्तियों में हम जो होता है कि फेट्लाइजेशन की क्रिया फेटिलाइजेशन की जो क्रिया होती है वह सरीर के बाहर शरीर के बाहर एक टेस्ट ट्यूब में कराते हैं ठीक है अब सुकि यह किया सरीर के बाहर होती है इसलिए इसको इन विट्रो फटलाइजेशन बोलते हैं असी असी च्टेश्ट टिव के अंदर में ट्सेट सब्सक्राइजेशन की क्लिया कराये जाती है ठीक है तो यहां पे टेंस्ट दिवके बाद का देवलक्मेंट में वह थोड़ाव था ठीक है सुकि यहां पे sovereign Gowing इस जाई गोड जो बवी उत्पन होता है जो चंचान उत्पन होती है उससे टेस्ट तीई बेवी काते है बेबी करते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि फटलाइजेशन कहां पर हुआ है टेस्टिव के अंदर और वहां पर जाइगोड बना है बाकी का इसका एंब्रियोनिक जो डेवलप्मेंट होगा थोड़ा बहुत होगा बाकी सभी दूसरे मा के गर्म में होगा तो देखिए कैसे होत होता है उसके स्पर्म को क्लेक्ट करते हैं और जो फीमेल होती है फीमेल से हम एक को क्लेक्ट करते हैं और एक आधर्स मेडियम में एक आइडेंटिकल मेडियम में टेस्टिव के अंदर हम स्पर्म का और एक का दोनों का फटलाइजेशन कराते हैं जिससे यहां पर क्या बन बन जाता है यहां पर地 जाइगोट बन जाता तो किसके अद्र बनाया है डिटेस्ट ट्यूब के अंदर वना ठीक है अब इस जाइगोट जो बेबेवी डैकुल से कहा उसके एगे टैस्स ट्यूबग बेवी क्षा़ते बेवी कुछा क्या गहें या फिस सोघरदीज़ कर चाहँ आप यहां से अधिकर्थ 2-4-8 आप फैससे बन जाएंगे विलाश को सब्सक्राइब होुकर्ण सब्सक्राइब कार्या चैनल वाली एंब्री उपर घ़ाईए विंद्ट कोखा पूंसे और छाते लिज़िग में ट्रांसफर करते हैं और इसे IVF करते हैं और 16-32 वाले बलस्टोमियर को यूटेरस गरभासे में ट्रांसफर किया जाता है अब बाकी का डेवलाप्मेंट कहां पर होगा गरभासे के अंदर होगा ठीक है तो फटलाइजिशन कहा हुआ टेस्टिप के अंदर हुआ और टेस्टि अगर सपोर्ट किजिए कि यह जो टेस्टिव बेबी बनता है तो ऐसे कहते हैं अगर सपोर्ट किजिए कि यह जो टेस्टिव बेबी बनता है जो टेस्टिव बेबी है इस में इस एंब्रियो का ट्रांसफ़र हम इसी माता में ना करके किसी दूसरी मदल में करते हैं यानि कि टेस्टिव के अंदर जो जाइगोट बनता है उस जाइगोट का ट्रांसफर उस फीमेल में ना करके किसी दूसरी फीमेल में कि दूसरी फीमेल में करते हैं जिससे एक नहीं लिया गया होता है अब दूसरी फीमेल में जब जाइगोट का ट्रांसफर करते हैं इसका रीजन क्या होता है चुकि जिस फीमेल से हम एक प्राप्त किया है इस फीमेल में कोई ऐसी प्रॉब्लम्स है जिससे उनका यूटेरस उस बेबी को आगे भविष्ट में करी नहीं कर सकता है तो हम करते क्या है कि इस female में अब हम इस जाइगोड का transfer नहीं करेंगे हम इस जाइगोड का transfer यह जो blastomir यहां पर बने हैं ठीक है इस का transfer हम दूसरी female में करेंगे जो healthy हो ठीक है जो पूरी तरह से healthy यानिकी स्वास्थो अब दूसरी फीमिल में जब हम इस जाइगोट या एम्ब्रीयो का ट्रांस्फर करेंगे तो इस एंब्रीयो का डेवलप्मेंट इस फीमिल के इस में होगा तिक गरवास्रे में होगा और यह बेबी को जन्म देगी वेबी को क्या करेगी जन्म देगी तो अगर देखें तो जिस फीमेल के अंदर इस एंब्रियो या जाइगोट का डेवलेप्मेंट होता है जो ओरिजिनल मातर नहों कोई दूसरी फीमेल होती है इसी को हम सरोगेट मा वोलते हैं किराय की कोख वोलते हैं क्योंकि या फीमेल ने एक दिया नहीं है बस बच्चे को क्या करेए अपनी बॉड़ी के अंदर डैवलप करा रही है ठीक है तो इसलिए या क्या कराती है सरोगेट में दर कराती है और अभी तो इसका काफी चलन हो चुका है तो मां कि वह मां होती है जो दूसरे के दूसरों कि बच्चे को अपने गर्व में पालती है पालती है और उन्हें जन देती है ठीक है और इसके लिए या कुछ पैसे मतलब मतलब लेते होंगी ऐसा कुछ होता है तो यह दोनों कुश्चन समद गया आप लोग की टेस्टी बेवी किसे करते हैं और सरोगेट मदर किसे करते हैं